दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है the science hub में। आप लोग देख रहे हैं साइंस की स्पेशल सीरीज 107 अर्थात 107वीं सीरीज है। इसके पहले 106 सीरीज कंप्लीट हो चुकी हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर क्या है? क्वेश्चन नंबर है 101 और ये सीरीज दोस्तों इंपॉर्टेंट है railwaygroupd के लिए, पीजीटी TGT के लिए, supertet tet के लिए, इवन ऐसे एग्जाम्स जिसमें साइंस आती है, यह सीरीज सभी के लिए दोस्तों बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन अपना क्या है, 101 नंबर है। देखते हैं क्वेश्चन क्या है, स्टार्ट करते हैं। माक संख्या, जिसको मैक नंबर भी कहते हैं, का संबंध किससे है? ऑप्शन ए क्या है, ध्वनि के वेग से, ऑप्शन बी जलयान के वेग से, ऑप्शन सी वायुयान के वेग से, ऑप्शन डी अंतरिक्ष यान के वेग से। तो बताइए दोस्तों किससे संबंध है? देखिए दोस्तों, ये जो माक साक होता है, जिसको मैक नंबर भी कहते हैं, इसका जो संबंध है वह वायुयान के वेग से होता है। अर्थात इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आपको जानकारी के लिए दोस्तों एक बात और बता दें, जो वायुयान है वह अब जो उड़ान भरता है, जो उड़ता है, वह समताप मंडल में उड़ता है। समताप मंडल को इंग्लिश में स्ट्रेटोस्फीयर कहते हैं। समताप मंडल में कोई भी मौसम से संबंधित घटना नहीं होती है। अगर आपसे पूछा जाए कि मौसम संबंधी घटना फिर कहाँ होती है, तो आप बता सकते हैं क्षोभ मंडल, और क्षोभ मंडल को इंग्लिश में ट्रोपोस्फीयर कहते हैं। तो अपना क्वेश्चन 101 नंबर है और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देखेंगे 102, प्रतिध्वनि के उत्पन्न होने का कारण। ऑप्शन ए ध्वनि का परावर्तन, ऑप्शन बी ध्वनि का अपवर्तन, ऑप्शन सी ध्वनि का विवर्तन, ऑप्शन डी ध्वनि का ध्रुवण। बताइए कि प्रतिध्वनि उत्पन्न होने का कारण क्या होता है। देखिए इसका जो मुख्य कारण होता है वह परावर्तन होता है। अर्थात इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन अपने पास है 103 नंबर। देखिए क्या है 103 नंबर। प्रतिध्वनि मूल ध्वनि से अलग तब सुनाई पड़ती है जबकि ध्वनि स्रोत व परावर्तक सतह के मध्य न्यूनतम अंतराल हो। ऑप्शन ए 10 मीटर हो, ऑप्शन बी 17 मीटर हो, ऑप्शन सी 34 34 मीटर हो, या ऑप्शन डी है 100 मीटर हो। तो बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। देखिए प्रतिध्वनि मूल ध्वनि से अलग तब सुनाई पड़ती है जबकि ध्वनि स्रोत व परावर्तक सतह के मध्य न्यूनतम अंतराल 17 मीटर का हो। कितना हो? 17 मीटर को। अर्थात इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
अब क्वेश्चन हम लोग देखेंगे 104। देखिए क्या 104 दिया गया है, चमगादड़ अंधकार में भी उड़ सकते हैं क्योंकि, चमगादड़ क्या होते हैं, अंधेरे में उड़ते हैं, तो वो क्यों उड़ते हैं ये क्वेश्चन है। देखते हैं ऑप्शन ए, ये अंधकार में सुगमता से देख पाते हैं। ऑप्शन बी, उनके नेत्र का तारा बहुत बड़ा होता है। ऑप्शन सी, वे अपने द्वारा उत्पन्न पराश्रव्य तरंगों, जिसको कि इंग्लिश में अल्ट्रासोनिक वेव्स कहते हैं, की सहायता से अपना मार्गदर्शन कर पाते हैं। ऑप्शन डी, सभी पक्षी ऐसा करने में समर्थ हैं। देखिए ये जो चमगादड़ होते हैं तो ये क्या करते हैं, इन ये पराश्रव्य तरंगें जो होती हैं उन्हीं के मार्गदर्शन के माध्यम से ये देख पाते और चल पाते हैं। इनको जानकारी मिल जाती है कि आगे कौन सी वस्तु है कि नहीं है। तो इसलिए दोस्तों 104 नंबर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। वे अपने द्वारा उत्पन्न पराश्रव्य तरंगों की सहायता से अपना मार्गदर्शन कर पाते हैं। अब क्वेश्चन है अपने पास 105, क्या है 105 है। देखिए एक पुलिस की गाड़ी सायरन बजाती हुई किसी प्रेक्षक से दूर जा रही है, तो सायरन के समान तारत्व, जिसको तीक्ष्णता कहते हैं, कि सापेक्ष उसकी ध्वनि का तारत्व क्या होगा। ऑप्शन ए कम होगा, ऑप्शन बी एक समान होगा, ऑप्शन डी अधिक होगा, ऑप्शन डी गाड़ी की गति के अनुसार कम या अधिक होगा। पुलिस का सायरन आप सभी लोगों ने सुना होगा, तो उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। देखिए क्या होता है, एक पुलिस की गाड़ी सायरन बजाती हुई किसी प्रेक्षक से दूर जा रही है तो सायरन के समान तारत्व के सापेक्ष उसकी ध्वनि का तारत्व कम होगा डॉपलर प्रभाव के कारण। किसके कारण? डॉपलर प्रभाव के कारण ऐसा होगा। जब किसी ध्वनि स्रोत और श्रोता के बीच आपेक्षिक गति होती है तो ध्वनि की आभासी आवृत्ति बदली हुई प्रतीत होती है, इसे ही डॉपलर कहा, डॉपलर का प्रभाव कहा जाता है। फिर से ध्यान रखिएगा दोस्तों, जब किसी ध्वनि स्रोत और श्रोता के बीच आपेक्षिक गति होती है तो ध्वनि की आभासी आवृत्ति बदली हुई प्रतीत होती है, इसे ही डॉपलर का प्रभाव कहते हैं। अर्थात दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा क्या, ऑप्शन ए। आइए नेक्स्ट देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे 106 नंबर। देखिए 106 क्या दिया गया है, एक छड़ चुंबक के सिरे पर चिपक कर लटके तो इस्पात क्या होगा, आल्पिन ऊर्ध्वाधर नहीं लटक पाते हैं। आल्पिन जो होते ऊर्ध्वाधर नहीं लटक पाते हैं। एक आप चुंबक देख पा रहे होंगे, नॉर्थ है, नॉर्थ पोल है और साउथ पोल है, ये चुंबक रहा। अब देखते हैं ऑप्शन क्या है, पिन पिनों के शीर्ष ठीक प्रकार से गोल नहीं बने होते हैं। ऑप्शन बी, पिनों के शीर्ष गोलाकार होते हैं। ऑप्शन सी, समान ध्रुव एक दूसरे के प्रतिकर्षित होते हैं। ऑप्शन डी, पिन चुंबकीय पदार्थ के बने होते हैं। ये ऑप्शन है और ये दोस्तों क्वेश्चन है आपके सामने। आपको बताना इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। क्या होगा दोस्तों? चलिए आइए दोस्तों देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर कि ये जो आलपिन है वो क्यों नहीं लटके रहते हैं। देखिए, एक छड़ चुंबक के सिरे पर चिपक कर लटके तो दो इस्पात आलपिन ऊर्ध्वाधर में नहीं लटक पाते हैं क्योंकि समान ध्रुव एक दूसरे के प्रतिकर्षित होते हैं। क्या होते हैं? प्रतिकर्षित होते हैं। अर्थात इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अब क्वेश्चन नंबर देखेंगे 107। सिर के सूखे बालों में कड़ी रबड़ के कंधे से कंघी करने पर कड़कड़ाहट की ध्वनि का कारण क्या है? सिर के जब बाल सूखे हों तो उसमें कड़ी रबड़ के कंघी से अगर कंघी करते हैं तो कड़कड़ाहट की आवाज आती है। कैसी आती है? तो कैसी दोस्तों आवाज आती है? कड़कड़ाहट की आती है आवाज। वह क्यों आती है? ऑप्शन ए, आवेशित कंघे से बालों का टकराना। ऑप्शन बी, छोटे छोटे विद्युत स्फुरन। ऑप्शन सी, कंधे द्वारा बालों में रगड़, कंघे द्वारा बालों में रगड़। ऑप्शन डी, उपरोक्त जैसा कुछ नहीं। बताइए दोस्तों इस क्वेश्चन का डियर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, सिर के सूखे बालों में कड़ी रबड़ के कंघे से कंघी करने पर कड़कड़ाहट की ध्वनि के कारण छोटे छोटे विद्युत स्फुरन होते हैं। विद्युत स्फुटन भी इसको कहते हैं। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब हम लोग क्वेश्चन देखेंगे 108। क्या देखेंगे? 108। विद्युत परिपथ में संधारित्र, क्या संधारित्र जिसको कैपेसिटर कंडेंसर कहते हैं, का प्रयोग ऑप्शन ए वोल्टता के अपचयन हेतु करते हैं। ऑप्शन बी वोल्टता के उच्चयन हेतु करते हैं। ऑप्शन सी विद्युत आवेश के संग्रहण हेतु करते हैं। ऑप्शन डी विद्युत आवेश उत्पन्न करने हेतु करते हैं। विद्युत परिपथ में संधारित्र का प्रयोग करते हैं, किस कारण करते हैं, ये रीजन आपको बताना है। क्या बताना है? ये रीजन दोस्तों देना है। देखिए, विद्युत परिपथ में संधारित्र का प्रयोग विद्युत आवेश के संग्रहण हेतु करते हैं। किस लिए करते हैं? विद्युत विद्युत परिपथ में संधारित्र का प्रयोग जो किया जाता है विद्युत आवेश के संग्रहण हेतु किया जाता है। अर्थात इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
अब क्वेश्चन नंबर देखेंगे 109, निम्नलिखित में से अर्धचालक कौन है? Option A phosphorus, option B लकड़ी, option C silicon, option D कांच। बताइए निम्नलिखित में से अर्धचालक कौन है जिसमें विद्युत धारा आदि बहती हो, अर्थात गुड कंडक्टर ना हो। किसके? इलेक्ट्रिसिटी के। देखो जितने मेटल्स होते हैं सारे के सारे वह इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर होते हैं, विद्युत सुचालक होते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें जो सिलिकॉन है उसे अर्धचालक कहा जाता है। किसको? सिलिकॉन को, अर्थात ऑप्शन सी करेक्ट है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन दोस्तों अपने सामने है 110, देखते हैं 110 में क्या दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित है? निम्नलिखित में से कौन विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित नहीं है? ऑप्शन ए विद्युत पंखा, option B telephone receiver, option C carbon microphone, option D dynamo. तो क्या होगा? देखिए दोस्तों विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर कार्बन माइक्रोफोन आधारित नहीं होता है। जो कार्बन माइक्रोफोन होता है वह इस पर आधारित नहीं होता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आइए नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन अपने पास है ट्रिपल वन। क्या है? ट्रिपल वन है। देखिए क्या दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन नर्म लोहे पर आकर्षण बल का प्रयोग करता है? निम्नलिखित में से कौन नर्म लोहे पर आकर्षण बल का प्रयोग करता है? Option A carbon microphone, option B telephone receiver, option C साधारण मोटर, ऑप्शन डी डायनामो। तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए जो टेलीफोन रिसीवर है वह नर्म लोहे पर आकर्षण बल का प्रयोग करता है, अर्थात इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों अब क्वेश्चन है अपने पास क्या, 112। निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है? कौन सी युक्ति है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है? Option A dynamo, option B transformer, option C विद्युत मोटर, ऑप्शन डी प्रेरक। डायनमो, ट्रांसफार्मर, विद्युत मोटर, प्रेरक। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। यह विद्युत प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य नहीं करता है। किस प्रकार नहीं करता है? विद्युत प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य नहीं करता है। जो डायनमो होता है वह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। यह विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। अर्थात इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
क्वेश्चन है अपने पास 113, देखते हैं क्या है। विद्युत मोटर में उसके प्रारंभन के उपरांत मोटर की गति के समान हो जाने पर इसमें प्रवाहित धारा प्रारंभ धारा है। ऑप्शन ए के लगभग बराबर होती है, ऑप्शन बी के ठीक बराबर होती है, ऑप्शन सी से से अधिक होती है, ऑप्शन डी से कम होती है। विद्युत मोटर में उसके प्रारंभन के उपरांत मोटर की गति के समान हो जाने पर इसमें प्रवाहित धारा प्रारंभ धारा होती है। देखिए क्या होता है दोस्तों, विद्युत मोटर में इसके प्रारंभन के उपरांत मोटर की गति के समान हो जाने पर इसमें प्रवाहित धारा प्रारंभन धारा से कम होती है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों क्वेश्चन है अपने पास 114, लाउड स्पीकर में ऊर्जा का परिवर्तन। लाउड स्पीकर में आप लोगों ने आवाज़ सुनी होगी, सुनते होंगे, कथा होती है, धार्मिक प्रोग्राम होते हैं या कोई भी कार्यक्रम हो, एंकरिंग हो, कॉलेज का फंक्शन हो, तो उसमें जो है लाउड स्पीकर का उपयोग, बाहर लाउड स्पीकर लगाए जाते हैं, उससे आवाज़ आती है। तो किस ऊर्जा का किसमें परिवर्तन करता है? ऑप्शन ए ध्वनि से यांत्रिक तत्पश्चात विद्युत ऊर्जा में, ऑप्शन बी विद्युत से यांत्रिक तत्पश्चात ध्वनि ऊर्जा में, ऑप्शन सी ध्वनि से विद्युत तत्पश्चात ध्वनि ऊर्जा में, ऑप्शन डी यांत्रिक से ध्वनि ऊर्जा में यह परिवर्तित करता है। तो देखिए क्या हो जाएगा, जो लाउड स्पीकर है वह है ऊर्जा का परिवर्तन विद्युत से यांत्रिक तत्पश्चात ध्वनि ऊर्जा में होता है। पहले क्या होता है, विद्युत होता है, विद्युत से यांत्रिक होता है, यांत्रिक से वह ध्वनि में परिवर्तित हो जाता है। अर्थात इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब दोस्तों अपने पास क्वेश्चन है 115, माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन। जो माइक्रोफोन होता है उसमें ऊर्जा का क्या परिवर्तन होता है? ऑप्शन ए ध्वनि से यांत्रिक तत्पश्चात विद्युत ऊर्जा में, ऑप्शन बी विद्युत से यांत्रिक तत्पश्चात ध्वनि ऊर्जा में, ऑप्शन सी ध्वनि से यांत्रिक ऊर्जा में होता है, ऑप्शन डी यांत्रिक से ध्वनि ऊर्जा में होता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ध्वनि से यांत्रिक ऊर्जा, नहीं ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। ये रहा ऑप्शन ए, माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन कैसे होता है? ध्वनि से यांत्रिक तत्पश्चात विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन होता है। दोस्तों अब क्वेश्चन देखेंगे हम लोग 116, क्या है 116, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने वाली युक्ति क्या कहलाती है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने वाली युक्ति कहलाती है। ऑप्शन ए विद्युत cell, option B transformer, option C dynamo, option D विद्युत मोटर। बताइए क्या हो जाएगा।
बताइए दोस्तों, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, जो डायनमो होता है वह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। डायनमो क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आइए नेक्स्ट देखते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन है अपने पास 117, ट्रांसफार्मर द्वारा, जो ट्रांसफार्मर होता है उसके द्वारा क्या होता है? ऑप्शन ए डीसी वोल्टता का उच्चयन या अपचयन होता है। डीसी मतलब होता है डायरेक्ट करंट। ऑप्शन बी विद्युत उत्पादन होता है। ऑप्शन सी एसी वोल्टता का उच्चयन या अपचयन। एसी होता है alternate current. Option D AC का डीसी में परिवर्तन होता है, अर्थात alternate to alternate current to direct current. किसमें ये ट्रांसफार्मर चेंज करता है, इसको आपको बताना है। देखिए, ट्रांसफार्मर द्वारा एसी वोल्टता का उच्चमन या क्या बोलते हैं उसको, अब अपचयन भी उसको कहते हैं या अपचयन भी कहते हैं। तो ज़्यादा विद्युत धारा को कम एवं कम को ज़्यादा करता है, अर्थात इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्या हो जाएगा? सी करेक्ट हो जाएगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं। अब क्वेश्चन देखेंगे 118, हमारे घरों में विद्युत आपूर्ति 220 वोल्ट एसी होती है। 220 का मान आपूर्ति की ऑप्शन ए स्थिर वोल्टता दर्शाता है, ऑप्शन बी प्रभावी वोल्टता दर्शाता है, ऑप्शन सी औसत वोल्टता दर्शाता, ऑप्शन डी शीर्ष वोल्टता दर्शाता है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताइए आप लोग। देखिए, हमारे घरों में विद्युत आपूर्ति 220 वोल्ट एसी होता है। 220 का मान आपूर्ति का प्रभावी वोल्टता दर्शाता है, अर्थात इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब डियर क्वेश्चन अपने सामने है 119 नंबर, डीसी की अपेक्षा एसी के लाभ हैं कि ऑप्शन ए इसमें अपेक्षाकृत अधिक ऊर्जा होती है, ऑप्शन बी इसमें वोल्टता के उतार चढ़ाव नहीं होते हैं, ऑप्शन सी इसकी जनन लागत कम होती है, ऑप्शन डी यह कम ऊर्जा हानि के साथ लंबी दूरी तक की क्या है की जा सकती है। बताइए क्वेश्चन नंबर 119 है, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप लोग देने की कोशिश करें। डीसी की अपेक्षा एसी के लाभ यह है कि, बताइए डीसी की अपेक्षा अगर एसी करंट है तो क्या लाभ होगा। देखिए डीसी की अपेक्षा एसी का लाभ यह है कि यह कम ऊर्जा हानि के साथ लंबी दूरी तक की जा सकती है, अर्थात संचित की जा सकती, ज़्यादा दूर तक यह करंट भेजा जा सकता है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दोस्तों क्वेश्चन अपने पास 120 है, विद्युत परिपथ में फ्यूज का कार्य है। ऑप्शन ए बिजली के झटके से बचाना, ऑप्शन बी धारा के प्रवाह को नियमित करना, ऑप्शन सी अतिभारण जिसको ओवरलोडिंग कहते हैं, या लघु पतन की स्थिति में परिपथ को भंग करना, ऑप्शन डी उपरोक्त जैसा कुछ नहीं। विद्युत परिपथ में फ्यूज का कार्य क्या है? सभी के घरों में फ्यूज लगे रहते हैं, तो इसको, इसका कार्य क्या होता है फ्यूज का, ये चीज़ आपको बतानी है। देखिए विद्युत परिपथ में फ्यूज का कार्य अतिभारण या लघु पतन की स्थिति में परिपथ को भंग करता है। फ्यूज का प्रतिरोध उच्च एवं गलनांक निम्न होता है। फ्यूज टीन एवं सीसा की मिश्र धातु का बना होता है। किसका बना होता है? टीन एवं सीसा की मिश्र धातु का यह बना होता है। क्लियर है दोस्तों? अब दोस्तों क्वेश्चन हम लोग देखेंगे 121, विद्युत परिपथ में फ्यूज को ऑप्शन ए गर्म तार में लगाया जाता, ऑप्शन बी उदासीन तार में लगाया जाता है, ऑप्शन सी भू संपर्क तार में लगाया जाता है, ऑप्शन डी कहीं भी लगाया जा सकता है, इसका कोई अंतर नहीं होता है। देखिए विद्युत परिपथ में फ्यूज को हमेशा गर्म तार में लगाया जाता है ताकि हाई वोल्टेज हो तो फ्यूज का तार क्या हो, पिघल कर अलग हो जाए। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। डियर स्टूडेंट्स, अब क्वेश्चन देखेंगे 122, फ्यूज के बार बार फूक जाने पर इसे ऑप्शन ए पतले फ्यूज तार से बदल देना चाहिए, ऑप्शन बी मोटे तांबे के तार से बदल देना चाहिए, ऑप्शन सी कागज़ की क्लिप से बदल देना चाहिए, ऑप्शन डी बिजली के मिस्त्री को बुलाकर ठीक करना चाहिए। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताइए क्या होगा अगर बार बार आपके घर का फ्यूज फूक रहा है। बताइए दोस्तों क्या हो जाएगा। देखिए फ्यूज के बार बार फूक जाने पर इसे बिजली के मिस्त्री को बुलाकर ठीक करना चाहिए। क्या है, बिजली के मिस्त्री को बुलाइए और फटाफट उसको ठीक कराइए। इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। दोस्तों क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं 123, कौन सा एक एक सौ तेईस है? फ्यूज के तार का पदार्थ ऑप्शन ए उच्च प्रतिरोधकता का होना चाहिए तथा निम्न गलनांक का होना चाहिए, ऑप्शन बी उच्च तन्यता का होना चाहिए, ऑप्शन सी उच्च गलनांक का होना चाहिए, ऑप्शन डी निम्न प्रतिरोधकता का होना चाहिए। तो फ्यूज का तार का जो पदार्थ है वह कैसा होना चाहिए, इस क्वेश्चन में पूछा गया है। देखिए जो फ्यूज के तार का पदार्थ है उच्च प्रतिरोधकता एवं निम्न गलनांक का होना चाहिए, अर्थात इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स अपने पास है 124। एक पावर सॉकेट पर कई विद्युत उपकरणों को नहीं लगाना चाहिए क्योंकि ऑप्शन ए उपकरण खराब हो सकते हैं, ऑप्शन बी अतितापन के कारण बिजली की वायरिंग खराब हो सकती है, ऑप्शन सी उपकरणों को उनकी अंकित या आपूर्तित वोल्टता पूरी नहीं मिल पाती है, ऑप्शन सी ऑप्शन डी उपकरणों को उपयुक्त विद्युत धाराएँ नहीं मिल पाती हैं। तो क्वेश्चन क्या है, ये रहा दोस्तों क्वेश्चन अपना 124। अब बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए, एक पावर सॉकेट पर कई विद्युत उपकरणों को नहीं लगाना चाहिए क्योंकि अति तापन के कारण बिजली की वायरिंग खराब हो सकती है। क्या होगा, हीट हो जाएगा तो वायरिंग खराब हो जाएगी। इसलिए डियर स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, देखिए ये रहा क्वेश्चन और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अति तापन के कारण बिजली की वायरिंग खराब हो सकती है। आइए नेक्स्ट देखते हैं। डियर स्टूडेंट्स अपने पास क्वेश्चन है 125। क्या है 125? विद्युत उपकरण को भू संपर्कित किया जा सकता है जिससे ऑप्शन ए, ऑप्शन क्या है, ऑप्शन ए किसी खराबी से उपकरण को बचाया जा सके, ऑप्शन बी बिजली का झटका ना लगे, ऑप्शन सी बिजली की खपत कम हो, ऑप्शन डी लघु पतन ना हो। विद्युत उपकरण को भू संपर्कित किया जा सकता है अर्थात भूमि से क्या किया जा सकता है, उसे टच किया जा सकता है। देखिए विद्युत उपकरण को भू संपर्कित किया जाता है, इसका कारण है यदि लघु पतन हो तो विद्युत धरती में चली जाए, लघु पतन हो तो विद्युत धरती का विद्युत कहाँ चली जाए, धरती में चली जाए। इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। दोस्तों ये सीरीज यहीं पर कंप्लीट होती है। उम्मीद है ये सीरीज आपको बेहद पसंद आएगी। ये सीरीज टोटली एनसीईआरटी बेस्ड है और इसमें जितने भी क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं सारे के सारे आए हुए ही क्वेश्चन हैं। दोस्तों इस सीरीज को अधिक से अधिक लाइक करो, शेयर करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।